नमस्कार। maharashtra में sharad pawar की सत्ता और हुकूमत का अंत हो चुका है। काफी छटपटाने के बाद sharad pawar को इस बात का अब अंदाजा लग चुका है कि अब मामला हाथ से बाहर फिसल चुका है। 2024 तक तो विपक्ष में रहना ही पड़ेगा। सत्ता फिसलने के बाद अब sharad pawar ने बीएमसी चुनाव पर फोकस करना शुरू कर दिया है, क्योंकि sharad pawar अच्छी तरीके से जानते हैं कि जब भारतीय जनता पार्टी ने तिगड़ी सरकार के हलक से निवाले की तरह सत्ता को छीन लिया है तो बीएमसी चुनाव में तो वोटिंग होनी है। इस लिहाज से भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे गुट वाली शिवसेना के सामने चुनावी लड़ाई आसान नहीं होगी। इसलिए अब maharashtra का सियासी तूफान बीएमसी चुनावों की तरफ मुड़ चुका है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि NCP के प्रमुख sharad pawar ने भी बीएमसी चुनाव प्रचार में उतरने का ऐलान कर दिया है। खास बात यह है कि लंबे समय के बाद में sharad pawar ने पार्टी के लिए बीएमसी के लिए प्रचार करने का जिम्मा खुद उठाया है। संभावनाएं जताई जा रही हैं कि मॉनसून के बाद चुनाव हो सकते हैं। sharad pawar ने बुधवार को कहा कि वो बीएमसी चुनाव में NCP उम्मीदवारों के लिए प्रचार करेंगे। उन्होंने कहा कि NCP नेता और पूर्व सदस्य NCP उम्मीदवारों के लिए प्रचार करेंगे। मैं भी बीएमसी चुनाव के लिए उपलब्ध रहूंगा। मुझे बताएं कि किस वार्ड में मुझे प्रचार करना चाहिए, मैं वहां पर पहुंच जाऊंगा प्रचार करने के लिए। चुनाव की तैयारियों को लेकर के वरिष्ठ नेताओं ने बैठक भी की है sharad pawar के साथ में। पवार के अलावा NCP नेता छगन भुजबल, एकनाथ खडसे और विपक्ष के नेता अजीत पवार ने NCP की mumbai इकाई के साथ में बैठक की है। sharad pawar ने कहा कि गठबंधन हो या फिर नहीं, हमें नरेंद्र राणे और रानी जाधव के नेतृत्व में बीएमसी चुनाव के लिए तैयारी कर लेनी चाहिए। इससे पहले mumbai में NCP की कमान सचिव अहीर के हाथों में थी, जो बाद में शिवसेना में शामिल हो गए थे। इसके बाद में नवाब मलिक ने कमान संभाली, लेकिन अब वो फिलहाल जेल में हैं। इससे पहले 227 सदस्यीय बीएमसी में NCP के केवल 8 पार्षद हैं, जबकि शिवसेना के मामले में ये आंकड़ा 97 पर पहुंच जाता है। यहां भारतीय जनता पार्टी के 83 पार्षद हैं, यानी कि शिवसेना और BJP के बीच में कोई खास बड़ा अंतर नहीं है। खास बात यह है कि ऐसे मौके पर जब उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis और शिवसेना बीएमसी पर शासन जमाने की कोशिश कर रही है, तो NCP को बड़ी चुनौती मिल सकती है। अब यहां पर दोस्तों समझने वाली बात यह भी है कि sharad pawar ने बीएमसी चुनाव प्रचार के लिए कमर तो कस ली है, लेकिन अभी तक यह संशय बरकरार है कि वो कांग्रेस और uddhav thackeray के गुट वाली शिवसेना के साथ बीएमसी का चुनाव लड़ेंगे या फिर अकेले ही चुनाव में उतरने जा रहे हैं। और अगर अकेले ही उतरने जा रहे हैं तो क्या sharad pawar ने uddhav thackeray और सोनिया गांधी को छोड़ने का फैसला कर लिया है? क्योंकि जिस तरीके का बयान sharad pawar की तरफ से निकल करके सामने आया है मीडिया के सामने, उससे तो यही प्रतीत होता है कि sharad pawar बीएमसी चुनाव में ठाकरे और सोनिया सेना को छोड़ करके अपनी पार्टी को अकेले ही चुनावी रण में उतारना चाहते हैं।
वैसे Uddhav Thackeray के गुट वाली शिवसेना भी ये कहीं ना कहीं साफ कर चुकी है कि बीएमसी चुनाव में शिवसेना एकला चलो की ही नीति अपनाएगी, क्योंकि शिवसेना के अंदर काफी समय से ये बगावतें उठती रही हैं शिवसेना को लेकर के, सॉरी sharad pawar को लेकर के कि वो शिवसेना को खोखला कर रहे हैं। तो ऐसे में अब mva गठबंधन पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। maharashtra के राजनीतिक गलियारों में ये सवाल लगातार हिरोले मार रहा है कि क्या mva का अंत निकट आ चुका है, क्योंकि जब से तिगड़ी सरकार का पतन हुआ है NCP और शिवसेना के बीच में तकरार की स्थिति लगातार बढ़ती चली जा रही है। जो सियासी खाई है वो ठाकरे और पवार के बीच में कम होने का नाम नहीं ले रही। होशंगाबाद का नाम बदलने जाने की बात से ही लगातार शिवसेना पर sharad pawar के खेमे की तरफ से हमले पर हमले बोले जा रहे हैं। ये हमले दिखाते हैं कि पवार और Uddhav thackeray के बीच की राजनीतिक खाई अब और भी ज्यादा बढ़ चुकी है, इसलिए अब mva का गठबंधन ज्यादा दिनों तक नहीं टिकेगा। sharad pawar की असली लड़ाई दोस्तों अब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ में होगी, क्योंकि अभी तक बीएमसी पर कब्जा शिवसेना का रहा है, लेकिन अब शिवसेना दो धड़े में बंट चुकी है। जनता और कार्यकर्ताओं का पूरा समर्थन एकनाथ शिंदे गुट की शिवसेना के पास में है। तो ऐसे में ठाकरे के चुनाव की डगर तो बहुत ही ज्यादा कठिन होने ही वाली है, लेकिन sharad pawar की पार्टी का सुपड़ा साफ होने की ज्यादा संभावनाएं जताई जा रही हैं। इसलिए sharad pawar ने सीधे तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि वो खुद मोर्चा संभालेंगे बीएमसी के चुनाव में। वो खुद भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे गुट की जो शिवसेना है उसे टक्कर देने के लिए वो खुद अब चुनावी मैदान में उतरेंगे। लेकिन सौ टके का सवाल यह है कि क्या maharashtra की जनता बीएमसी चुनाव में जो वसूली सरकार के जो तमाम ये दल हैं, जिनके नेता वसूली के आरोपों के तहत जेल में बंद हैं, जिनके नेताओं पर आरोप है कि उन्होंने डी कंपनी से जुड़े लोगों से जमीन खरीदी, मनी लॉन्ड्रिंग किया गया, जिनके तमाम नेता अभी भी क्यू में खड़े हुए हैं जेल जाने के लिए, लगातार इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियां इन्वेस्टिगेट कर रही हैं, क्या maharashtra की जनता उन्हें माफ करेगी और उन्हें जो है बीएमसी चुनाव में उनके लिए बढ़ चढ़ कर वोट करेगी? तो ये सीधे तौर पर अभी अगर हम पिछले लगभग एक से डेढ़ साल का कार्यकाल देखें mva का, तो उससे जो आक्रोश दरअसल निकल कर के सामने आया है maharashtra की जनता का, जिस तरीके से बड़े पैमाने पर क्रिटिसिज्म हुई है इनके अगेंस्ट में, ये साफ तौर पर दिखाता है कि maharashtra की जनता का गुस्सा इनके अगेंस्ट में फूटने वाला है। हाँ, एक बार को फायदा ये मिल सकता था कि जो Uddhav thackeray की shivsena है उनके साथ में अगर sharad pawar और सोनिया गांधी, अगर ये लोग जो इनका तिगड़ी गठबंधन है वो अगर साथ में चुनाव लड़ते तो हो सकता था कि इन्हें काफी हद तक वोट मिलते। लेकिन देश की जनता इन अवसरवादी नेताओं को भांप चुकी है कि जब maharashtra में सीएम की कुर्सी चाहिए तो भारतीय जनता पार्टी को दगा दे करके अचानक से एक नया गठबंधन बना लिया जाता है, वो भी उन पॉलिटिकल पार्टियों के साथ में जिनके अगेंस्ट में हमेशा से ही shivsena के जो है पूर्व प्रमुख बाला साहेब ठाकरे रहा करते थे। तो कुर्सी के लिए तो गठबंधन बना लिया गया क्योंकि कुर्सी पर बैठना था Uddhav thackeray को, लेकिन जब बात अब बीएमसी चुनाव की आ रही है, क्योंकि इस चुनाव के दौरान जनता के बीच में, जनता जनार्दन के बीच में जाकर के वोट मांगना पड़ेगा, तो ऐसे में अब एकला चलो की नीति अपनाई जा रही है। shivsena उधर आंखें तरेर रही है। shivsena का कहना है कि भाई हम तो अकेले ही चुनाव लड़ेंगे क्योंकि sharad pawar और NCP लगातार shivsena को कमजोर कर रही है। लेकिन जो sharad pawar हैं उन्होंने भी एकला चलो का ऐलान कर दिया और उन्होंने तो सीधे तौर पर कह दिया कि वो अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जो संजय राउत हैं वो अभी भी sharad pawar को अपना गुरु मान करके बैठा बैठे हुए हैं और संजय राउत तो sharad pawar को राजनीति का भीष्म बताते रहते हैं। तो क्या shivsena और NCP और कांग्रेस के बीच में जो तिगड़ी गठबंधन है जिसे mva का नाम दिया गया है, क्या अब उसका पतन होने वाला है? क्योंकि चुनाव के लिए मुझे लगता है और सत्ता के लिए ये राजनीतिक दल कुछ भी करेंगे, खास करके NCP और shivsena गुट की, सॉरी Uddhav thackeray गुट की जो shivsena है और सोनिया गांधी का भी खेमा है वो भी। तो अब लगातार जो है mva के पतन पर दरअसल संकट के बादल मंडरा रहे हैं और बीएमसी चुनाव के लिए सीधे तौर पर sharad pawar ने आगाज कर दिया है भारतीय जनता पार्टी के अगेंस्ट में कि अब 2024 तक तो सत्ता से बेदखल रहना ही पड़ेगा, इससे अच्छा है कि अब बीएमसी में कुछ अच्छा प्रदर्शन किया जाए तो कहीं ना कहीं जो है उन्हें अपनी पार्टी को एक तरीके से जो बूस्टर है, जो बूस्ट करने का काम है वो करेगा। क्योंकि जिस तरीके से अभी फजीहत हुई है, अपने आप को भीष्म बताने वाली सारी की सारी रणनीति, सारी की सारी चाणक्य नीति जो धरी की धरी रह गई है, उससे यकीनन तौर पर पूरे देश में sharad pawar से लेकर के जो तिगड़ी गठबंधन था उसकी फजीहत हुई है। बहरहाल जो BJP से अब टक्कर लेने के लिए चुनावी प्रचार का ऐलान कर दिया है sharad pawar ने, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।